Booksthatspeak में आप सभी का स्वागत है। मुत्तुलक्ष्मी लंबी, बहुत लंबी हो रही है। कोई नहीं बता सकता कि पूरी तरह से बड़ी हो जाने पर उसकी लंबाई कितनी होगी। अगर उसकी लंबाई दोगुनी होती रही तो? ज़्यादा टेंशन मत लो, सुनते हैं इस कहानी में। दो गुनी लंबी। Original story Twice as Tall by Pratham Books. कहानी लिखी है Rakesh Khanna, चित्रांकन Jemma Jose, हिंदी में अनुवाद Manohar Notani, कहानी का वाचन Asawari Doshi. मेरा नाम Muthulakshmi P है और मैं ठीक एक मीटर लंबी हूँ। इसका मतलब सौ सेंटीमीटर लंबी। ये मैं इसलिए जानती हूँ क्योंकि आज मैं डॉक्टर के पास गई थी और वहाँ नर्स ने मुझे दीवार के सहारे खड़ा कर मेरी लंबाई नापी थी। तुम बड़ी तेजी से बड़ी हो रही हो मुत्तुलक्ष्मी, नर्स बोली। इस पर मैंने पूछा, जब मैं पूरी तरह से बड़ी हो जाऊंगी तब कितनी लंबी होंगी? अभी तो नहीं कहा जा सकता, नर्स बोली। इसके लिए तो तुम्हें इंतजार करना होगा। मैं सोचने लगी, क्या पता मेरी लंबाई दोगुनी हो जाए। क्या होगा अगर मैं दो मीटर लंबी हो जाऊं, यानी पूरे दो सौ सेंटीमीटर? तब तो मैं नर्स दीदी से भी ज्यादा लंबी हो जाऊंगी। यही नहीं, अपने परिवार में सबसे ज्यादा लंबे सुरेश मामा से भी लंबी। और अगर मेरी लंबाई फिर दोगुनी हो गई तो, यानी अगर मैं चार मीटर लंबी हो गई तो, तब तो मैं ओलंपिक्स में भारतीय महिला बास्केटबॉल टीम के लिए खेलूंगी। मैं धरती की सबसे लंबे कद वाली इंसान हो जाऊंगी। मैं तो मशहूर हो जाऊंगी। पर अगर मेरी लंबाई फिर दोगुनी हो गई तो क्या होगा अगर मैं आठ मीटर लंबी हो जाऊं? जरा सोचिए, मुझे अपने कपड़े कितने बड़े सिलवाने पड़ेंगे। ये तो पक्का है कि फिर मुझे किसी भी दुकान में अपनी साइज के कपड़े नहीं मिलेंगे। और तब मुझे कपड़े सिलवाने के लिए एक बहुत होशियार दर्जी भी तो चाहिए होगा। और तब भी अगर मेरी लंबाई फिर से दोगुनी हो गई तो, बाप रे, तब तो मैं सोलह मीटर लंबी हो जाऊंगी। फिर तो मुझे नारियल तोड़ने के लिए पेड़ पर चढ़ना भी नहीं पड़ेगा, हाथ से ही डन टन।
और क्या होगा अगर मेरा कद बढ़कर फिर से दोगुना हो जाए, यानी कि सोलह अधिक सोलह बत्तीस। ओह, मैं बत्तीस मीटर ऊंची। सोचिए सोचिए। फिर तो मैं चेन्नई सेंट्रल स्टेशन के घंटा घर तक पहुंच ही जाऊंगी। और अगर इससे भी दोगुनी लंबी हो गई तो, यानी बत्तीस अधिक बत्तीस चौसठ मीटर लंबी, यानी कि सिक्सटी फोर मीटर, यानी चेन्नई लाइट हाउस से भी ज्यादा ऊंची। फिर तो मैं मरीन बीच पर खड़ी होकर समुद्र को दूर तक निहारूंगी। हम्म, और फिर भी मेरा दोगुना लंबा होना जारी रहा तो तब तो मैं चौसठ अधिक चौसठ यानी कि एक सौ अट्ठाईस, तब तो मैं एक सौ अट्ठाईस मीटर ऊंची हो जाऊंगी, यानी चेन्नई की सबसे लंबी मीनार से भी लंबी। फिर तो मैं सबसे ऊपर की मंजिलों पर रह रहे लोगों के फर्नीचर को उनके घरों में ले जाने में उनकी मदद करूंगी। इसके बाद भी मैं दोगुनी लंबी हो गई तो एक सौ अट्ठाईस अधिक एक सौ अट्ठाईस यानी कि दो सौ छप्पन, तब तो मेरी लंबाई दो सौ छप्पन मीटर हो जाएगी। तब मैं पूरे तमिलनाडु में किसी भी इमारत से ज्यादा लंबी हो जाऊंगी। तूफानी बारिश में बिजली की चपेट में ना आने की सावधानी बरतनी पड़ेगी मुझे। तब मैं खुद अपने लिए एक तड़ित रोक टोपी बनाऊंगी जिसे एक तार के जरिए नीचे जमीन से जोड़ दूंगी। क्या होगा मैं फिर दोगुनी लंबी हो जाऊं तो, यानी कि दो सौ छप्पन अधिक दो सौ छप्पन यानी कि पाँच सौ बारह, पाँच सौ बारह मीटर। इतनी ऊपर, इतनी ऊपर तो कितना अकेलापन लगेगा ना। मैं अपने घर वालों और दोस्तों को बिना दूरबीन के देख ही नहीं पाऊंगी। इसके बाद भी लंबाई में मैं फिर दोगुनी हो जाऊं तो पाँच सौ बारह अधिक पाँच सौ बारह यानी कि हाँ एक हजार चौबीस मीटर लंबी। ओ, ये तो संसार की सबसे ऊंची इमारत से भी ज्यादा लंबी हो जाना हुआ। फिर तो मैं पर्यटकों के लिए एक बड़ा आकर्षण बन जाऊंगी। दुनिया भर से लोग आएंगे मेरे सिर पर चढ़ने के लिए। और अगर मैंने फिर से अपनी लंबाई दोगुनी कर दी तो, यानी कि दो हजार अड़तालीस, और अगर फिर से चार हजार छियानवे, और फिर से आठ हजार एक सौ बयानवे, और अगर फिर से सोलह हजार तीन सौ चौरासी मीटर, बाबा रे, तब तो मैं माउंट एवरेस्ट से भी ऊंची हो जाऊंगी।
फिर मैं अगर समुद्र के सबसे गहरे भाग में भी तैरने जाऊं तो भी मेरे पैर तल को छू रहे होंगे। अगर मैं उससे भी दोगुनी लंबी हो जाऊं, यानी कि बत्तीस हजार सात सौ अड़सठ मीटर, उससे भी दोगुनी लंबी पैंसठ हजार पाँच सौ छत्तीस मीटर, और उससे भी दो गुनी लंबी एक लाख इकतीस हजार बहत्तर मीटर, तब मेरा सिर अंतरिक्ष में होगा। ओहो, यहाँ तो हवा ही नहीं है, और ऊपर से उल्का पिंडों का भी ध्यान रखो। ना बाबा ना, इतनी लंबी नहीं होना है मुझे। नर्स आंटी, मुझे लगता है कि अभी तो मैं एक मीटर लंबी ही ठीक हूँ। हम्म। तो आप इतना ऊंचा होना चाहते हो? एक लाख समथिंग समथिंग मीटर? नहीं ना? तो और ऐसी बहुत सारी मज़ेदार कहानियाँ सुनने के लिए Booksthatspeak इस चैनल पर ज़रूर आइएगा, YouTube पर और अलग-अलग पॉडकास्टिंग चैनल्स पर। Website www.booksthatspeak.com। मिलते हैं अगली कहानी में। बाय बाय, शुक्रिया।